इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं ZOMATO लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर फोर के नंबर्स जस्ट अभी साढ़े चार बजे के करीबन अनाउंस कर दिए हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कंपनी की जो कंसोलिडेटेड नंबर्स है वो कैसे रहे। तो सारे फिगर इन मिलियंस में हम लोग इन करोड़ में बात करने वाले हैं। क्वार्टर फोर का डेटा है, क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है, देन मार्च 2022 की अर्निंग्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रहे ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहें। तो टोटल इनकम की अगर हम बात करें जो ईयरली बेसिस पे 1350 करोड़ की थी मार्च 22 में, जो इस बार 2226 करोड़ पे आ गई। तो ईयरली इनकम में काफ़ी मैसिव जंप है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की बात करें तो 2121 करोड़ की इनकम थी, जो इस बार 2226 करोड़ पे आ गई। तो क्वार्टरली भी इनकम बढ़ी है कंपनी की और ईयरली पे भी काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ हमें देखने को इस बार मिल रही है। सेम बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, खर्चों की, तो 2400 करोड़ के करीबन के क्वार्टर फोर में रहे और 2400 करोड़ के अप्रॉक्स क्वार्टर थ्री में थे और 1700 करोड़ के अप्रॉक्स मार्च 2022 में। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा ZOMATO एक हमें लॉस मेकिंग कंपनी देखने को मिलती है और हर बार कंपनी की जितनी इनकम होती है उससे आपको कई गुना ज़्यादा कंपनी के खर्चे भी देखने को मिलते हैं, जिससे कंपनी को हर बार मोस्टली लॉस ही होता है। देन टैक्सेस की एडजस्टमेंट होती है, देन आता है हमारा प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड, जो कि ऑब्वियस सी बात है कंपनी को लॉस हुआ होगा क्योंकि खर्चे कंपनी के ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं। बट अगर आप देखेंगे तो 359 करोड़ के लॉस थे मार्च 2022 में, जो इस बार 187 करोड़ पे आ गए और क्वार्टर बेसिस पे 346 करोड़ के लॉसेस थे जो कम होकर 187 करोड़ पे आ गए। तो देख सकते हैं आप जिस तरीके से कंपनी की इनकम तेज़ी से बढ़ रही है, सेम हमें कंपनी के लॉसेज में भी काफ़ी तेज़ी से recovery quarter plus yearly basis पे देखने को बिल्कुल मिल रही है इस बार। Same reflection earning per share में देखने को मिलेगा, ईपीएस भी हमें रिकवर होता हुआ देखने को मिल रहा है। नेगेटिव का पॉइंट फोर सेवन मार्च 2022 में था, जो इस बार नेगेटिव का पॉइंट टू थ्री था और क्वार्टर थ्री में पॉइंट फोर टू नेगेटिव का था। तो ओवरऑल दोस्तों फिर से कंपनी को लॉसेज हुए, बट अगर आप देखेंगे तो पिछली बार से अगर आप कंपेयर करेंगे तो इस बार कंपनी को काफ़ी हद तक लॉसेज कम देखने को मिल रहे हैं, तो हमें एक रिकवरी देखने को मिल रही है। तो देखते हैं मार्केट का क्या रिएक्शन रहता है और जो रिजल्ट की अनाउंसमेंट है वो मार्केट बंद होने के बाद हुई है। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के बाद, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।